हेलो दोस्तों, आप सबों को इन्फोटेक चैनल में स्वागत है। आप सभी का रिस्पांस अच्छा मिल रहा है, आप लोगों को धन्यवाद धन्यवाद। और जो इस चैनल में नए बने हैं वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें ताकि उन्हें सबसे पहले वीडियो मिले। आज का हम टॉपिक लिए हैं गन्टरी गुनिया और सहजहानी गुनिया में क्या अंतर है। ओके, गन्टरी गुनिया जो आमतौर पे हम लोग यूज करते हैं, फिर से एक बार इसमें मैं बता देता हूँ गन्टरी गुनिया में क्या होता है। एक साइड पांच भाग होते हैं एक जरीब के लिए, यानी कि एक एक खाना जो है, जैसे एक दो तीन चार पाँच, पांच खाने हैं, तो इसमें मैं लिख देता हूँ बड़ा खाना के एक भाग बराबर एक भाग, यानी कि यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ जो भी है, इसमें बीस kadi होते हैं। ठीक है, इस प्रकार बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, सौ kadi का एक जरीब माना जाता है या होता है। जो गन्टरी गुनिया होते हैं वो उससे हम दस जरीब और एक आजकल बड़ी गुनिया आ गई है उससे हम तीस जरीब तक का लंबाई हम खेत या जमीन का नाप सकते हैं। समझ गए। यदि नक्शा पर और भी बारीकी से करना है तो गन्टरी गुनिया में दूसरी साइड इस पांच भाग का भी सब डिवाइड किया हुआ रहता है, यानी कि इसमें दस खाने रहते हैं, यानी छोटा का एक खाना या एक भाग बराबर दस kadi होते हैं। ओके, तो इससे नीचे वाला से हम लोग ज़्यादा एक्यूरेसी से काम करते हैं। लेकिन सहजहानी गुनिया क्या होता है, तो ये भी गन्टरी गुनिया के ही समान होते हैं। इसमें ऊपर वाले भाग में हम लोग बीस बीस कड़ी का भाग हुआ करता है, तो इसमें ऊपर का गुनिया भी बीस बीस कड़ी का ही भाग होता है। जैसे बीस, चालीस, साठ, अस्सी, सौ, यानी कि यहाँ से यहाँ तक इसमें भी बीस कड़ी का होता है। और एक साइड उसका मैंने कि उसका दूसरा साइड एक भाग का पच्चीस कड़ी का हुआ करते हैं। समझ गए? यदि बीस बीस कड़ी का रहेगा तो पाँच भाग बराबर एक जरीब। यदि पच्चीस कड़ी का उसमें रहेगा तो हम नक्शा पे चार भाग बराबर एक जरीब का माप निकालेंगे। ठीक है, इससे भी हम दस जरीब और तीस जरीब का नाप सकते हैं। ओके, और गन्टरी गुनिया भी एक छोटी जो रहती है, इसका साइज क्या है, दो इंच बाई आधा इंच। ठीक है, और बड़ा वाला जो रहता है वो छः इंच बाई एक इंच। तो इसका सेम सहजहानी गुनिया में भी इसकी साइज वही हुआ करता है, खाली अंतर आपको यही मिलेंगे कि उसमें एक साइड से बीस कड़ी का नाप होगा और उसकी दूसरी साइड से आप पच्चीस कड़ी का एक एक भाग रहता है, उस हिसाब से नाप करते हैं। ठीक है, आप समझ गए होंगे। धन्यवाद।